आपने अक्सर देखा होगा कि छोटे बच्चे दिन भर कैसे उछलते कूदते रहते हैं। जहाँ कहीं भी कुछ सामान रखा हो तो उसको उछल कर पार कर लेते हैं। रस्सी कूद खेलते हैं। कभी-कभी रस्सी को इस तरह तान कर इसको बिना गिरे पार करने का खेल भी खेलते हैं। तो बहुत बार दोस्तों के साथ सीधा ऊपर तक कूदने की प्रतियोगिता भी करते हैं। तो आपने गौर किया होगा, ऐसा करते हुए हर बार बच्चे इस तरह सीधा कूदने की कोशिश करते हैं। प्रोफेशनल खेलों में हाई जंप भी एक ऐसा ही खेल है जिसमें पहले खिलाड़ी इसी तरह से कूदा करते थे। लेकिन 1968 के ओलंपिक्स में इस खेल में एक बड़ा बदलाव आया, जिसमें डिक फॉस्बरी नामक खिलाड़ी एक नई तकनीक लेकर आए। नमस्कार, मैं हूँ निशा और आज हम इसी ऊँची कूद या हाई जंप पर चर्चा करेंगे और इसकी अलग-अलग तकनीकों को समझते हुए जानेंगे कि फॉस्बरी ने अपनी तकनीक में ऐसा क्या रहस्य छिपा दिया कि बाकी सब खिलाड़ी भी इसी नई तकनीक का उपयोग करने लगे। डिक फॉस्बरी पेशे से इंजीनियर थे और हाई जंप में अच्छे भी नहीं थे। उनके दोस्त अक्सर उनका मजाक उड़ाया करते थे और कहते थे कि तुमसे तो एक कुर्सी भी पार नहीं की जा सकती है। डिक फॉस्बरी ऊँची कूद करते समय हमेशा बार से टकरा जाते थे और बार को पार नहीं कर पाते थे और फिर निराश हो जाते थे। लेकिन एक बार बड़ी ही सहजता से इन्होंने अपना अगला जंप अपनी पीठ को बार के ऊपर से ले जाकर ले लिया और वे इस प्रयास में सफल हो गए। इसी तकनीक का उपयोग करके 1968 के ओलंपिक्स में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता और 2.24 मीटर जंप करने का कीर्तिमान स्थापित कर लिया। तो इस बार ऐसा क्या जादू हुआ कि हमेशा असफल रहने वाले फॉस्बरी ने कीर्तिमान स्थापित कर दिया और तो और बाकी खिलाड़ी भी सभी पारंपरिक तकनीकों को छोड़कर इस नई तकनीक को अपनाने लगे और यह नई तकनीक फॉस्बरी फ्लॉप कहलाने लगी। हाई जंप में खिलाड़ी को दौड़ते हुए सीधा ऊपर की ओर एक आड़े डंडे के ऊपर से होकर बिना इसे गिराए कूदना होता है। यह डंडा एक निश्चित ऊंचाई पर रखा होता है। इसकी ऊंचाई तब तक बढ़ाते जाते हैं जब तक कि केवल एक ही प्रतियोगी इसके ऊपर से इसको बिना गिराए कूद न जाए। हाई जंप की पारंपरिक तकनीकों में सीजर्स या कैंची तकनीक में बार को एक सिटिंग पोजीशन यानी कि बैठने की स्थिति में पार करते हैं और पैरों से ही ज़मीन पर उतरते हैं। स्ट्रैडल तकनीक में खिलाड़ी अपने पैरों को फैलाकर अपना चेहरा नीचे करके बार को क्रॉस कर पाता है, जबकि वेस्टर्न रोल में खिलाड़ी बार को अपने साइड से इस तरह से पार करता है कि एक पैर शरीर के बाकी हिस्सों के नीचे टिक जाता है।
वहीं दूसरी ओर फॉस्बरी फ्लॉप में खिलाड़ी इस तरह अपनी पीठ से बार को पार कर पाता है। शुरुआती दौर में जब खिलाड़ी दूसरी ओर लैंड किया करते थे तो वहाँ पर सामान्यतः रेत और भूसा ही रहता था और इसीलिए किसी भी दुर्घटना से बचने के लिए खिलाड़ी बैठने की पोजीशन में ही पैरों के बल दूसरी ओर उतरने की कोशिश किया करते थे। लेकिन बाद में रेत और भूसे की जगह पर गद्दे और फोम जैसे कुशन्स इस्तेमाल में आने लगे और आप देख सकते हैं कि फॉस्बरी फ्लॉप में खिलाड़ी बार के दूसरी ओर अपने पीठ के बल गिरता है और इसमें किसी भी तरह की दुर्घटना या चोट से बचने के लिए इस तरह के कुशन का होना आवश्यक था। फॉस्बरी फ्लॉप को समझने के लिए पहले हम समझते हैं कि द्रव्यमान केंद्र क्या होता है, अलग-अलग वस्तुओं का द्रव्यमान केंद्र कहाँ पर होता है और हम इसे कैसे पता करते हैं। द्रव्यमान केंद्र यानी सेंटर ऑफ मास किसी वस्तु का वह बिंदु है जहाँ पर हम यह मान सकते हैं कि इस वस्तु का सारा का सारा भार केंद्रित है। यानी कि अगर हमें इस रेक्टेंगुलर शेप या स्क्वायर शेप का सेंटर ऑफ मास निकालना हो तो हम पहले दो डायगोनल्स खींच देंगे, यानी कि दो अपोजिट कॉर्नर्स को मिलाने वाली रेखा को खींच देंगे। जहां पर ये दोनों लाइन आकर मिलेंगी वही इसका सेंटर ऑफ मास होगा। अगर इस पॉइंट को उंगली पर टिका दें तो यह बड़ी आसानी से बैलेंस हो जाती है। लेकिन अगर किसी रैंडम शेप का सेंटर ऑफ मास निकालना हो तो तब क्या करेंगे? इसके लिए हम इसे टेबल में रखकर इस तरह से आगे को खिसकाते जाएंगे और जैसे यह गिरने वाला हो तो उस समय इस टेबल के अलोंग इस पर एक लाइन खींच देंगे। अब इसे लगभग 90 डिग्री घुमाकर इसी प्रोसेस को दोबारा दोहराएंगे। जिस बिंदु पर ये दोनों रेखाएं मिल रही हैं वही इसका सेंटर ऑफ मास है और इस बिंदु पर यह उंगली पे भी संतुलित हो जाता है। और इसी तरह हम भारत के मैप का भी सेंटर ऑफ मास निकाल सकते हैं। और इस बिंदु पर हम इसे कील पर भी बैलेंस कर सकते हैं। सेंटर ऑफ मास निकालने का एक दूसरा तरीका भी है। इसके लिए इस धागे के एक सिरे पर इस पिन को लगा देते हैं और दूसरे सिरे पर इस भार को लटका देते हैं। अब पिन की सहायता से इस शेप को इस तरह लटका देते हैं और ध्यान रहे कि इस स्थिति में यह शेप फ्रीली घूमना चाहिए। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यह धागा एकदम सीधा है और इस स्थिति में इस धागे के अलोंग यहाँ पर एक लाइन खींच देते हैं। इसका मतलब है कि सेंटर ऑफ मास इसी लाइन में कहीं है। इसको पता करने के लिए इस शेप को किसी एक और अन्य बिंदु से लटका देते हैं और इसी प्रोसेस को दोहराते हैं।
जहाँ पर ये दोनों लाइंस मिल रही हैं, वही इसका सेंटर ऑफ मास होगा। और इसको कंफर्म करने के लिए इसको किसी तीसरे बिंदु पर लटका कर देख लेते हैं। तो आप देखेंगे कि यह धागा इसी बिंदु से होकर गुजर रहा है। अब इस बिंदु को हम इस कील पर संतुलित करके भी देख लेते हैं। हमेशा यह ज़रूरी नहीं कि किसी वस्तु का सेंटर ऑफ मास उसके भीतर ही हो। जैसा कि इस सर्कुलर रिंग में इसका सेंटर ऑफ मास इस रिंग के पदार्थ के बाहर यहाँ इसके बीच में होता है। और अगर हम इस सेमी सर्कुलर रिंग को कंसीडर करें, हमें ऐसा प्रतीत हो सकता है कि जिस बिंदु पर हम इसे बैलेंस कर रहे हैं इसका सेंटर ऑफ मास यहीं पर हो, पर ऐसा नहीं होता है। और अगर ऐसा होता तो जब हम इसे उंगली पर इस तरह रखते हैं तो यह बैलेंस रहता, लेकिन ऐसा नहीं होता है और यह नीचे की ओर को गिर जाता है। इसका मतलब यह है कि इस सेमी सर्कुलर रिंग का सेंटर ऑफ मास यहाँ पर नहीं है, बल्कि नीचे कहीं पर है, जिसके वजह से जब हम इसे इस तरह से पकड़ते हैं तो यह घूम जाता है। चलिए अब जानते हैं कि फॉस्बरी फ्लॉप में खिलाड़ी क्या नया करते हैं। तो इसके लिए पहले इस वीडियो को देखते हैं। इसमें फॉस्बरी ने अपनी पीठ को बार के ऊपर से ले जाकर इसे पार किया। ऐसा करने के लिए उन्होंने अपने शरीर को बार के ऊपर अर्धवृत्ताकार यानी कर्व्ड कर लिया और यहाँ पर हुआ यह कि पूरे शरीर का सेंटर ऑफ मास शरीर से बाहर बार के नीचे ही रहा। अमेरिकन हाई जंपर जैसे विलियम्स की पीठ सेंटर ऑफ मास को न्यूनतम रखने के लिए 140 डिग्री का आर्च बनाती है। यानी कि जब खिलाड़ी का शरीर पीठ से मुड़ा हुआ होता है, यानी कि अर्धवृत्ताकार या कर्व्ड शेप का होता है, तो उसका सेंटर ऑफ मास इस रिंग की ही तरह शरीर से बाहर यहाँ नीचे की ओर होता है। तो आज के वीडियो में हमने अलग-अलग वस्तुओं का सेंटर ऑफ मास निकालना सीखा और जाना कि हाई जंप में खिलाड़ी सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट का उपयोग करते हैं। अगले वीडियो में हम सेंटर ऑफ मास पर आधारित कई मनोरंजक प्रयोग करेंगे। धन्यवाद।